किडनी फेलियर भी एक है, जिसके कारण आदमी की मृत्यु तक हो जाती है। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर आया हूं जिसका सिर्फ एक हफ्ते का प्रयोग अगर आप कर लेते हैं तो एक हफ्ते के बाद आप अपना शुगर चेक कराएंगे तो आपको बिल्कुल नॉर्मल मिलेगा, चाहे आपका शुगर 380 हो या फिर 480, और सिर्फ एक हफ्ते का प्रयोग। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में मैं आपको तीन बातों के बारे में बताऊंगा, इन तीनों का ही आपको पालन करना है और अगर आप ऐसा करते हैं तो मैं गारंटी लेता हूं कि अगर आपकी शुगर 480 भी होगी तो वह भी नॉर्मल आ जाएगी, नॉर्मल, बिल्कुल नॉर्मल। एक वीक के बाद आपको करना क्या है, एक आज टेस्ट कराना है इस औषधि को लेने से पहले और एक एक हफ्ते के बाद टेस्ट कराना है, और आप देखेंगे कि आपकी शुगर बिल्कुल नॉर्मल मिलेगी। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपके कुछ सवालों का जवाब दे देता हूं। बहुत से बहुत सारे मेरे भाइयों का जवाब आता है कि शुगर जड़ से खत्म नहीं होती। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जब कोई भी बीमारी लंबे समय तक कंट्रोल में रहती है, कोई भी बीमारी होगी, जैसे शुगर भी होगी, अगर वो आपकी 5 से 6 महीने, साल, 2 साल कंट्रोल में है तो हम उसको बोलेंगे कि वो जड़ से खत्म हो गई, क्योंकि मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि आपकी पेनक्रियाज सही हो जाएंगी। तो आइए दोस्तों, टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं इस वीडियो को और आपको बताते हैं वो तीन बातें जो आपके शुगर लेवल को 480 से 80 पर ले आएंगी। तो आइए जानते हैं उनके बारे में। पहला दोस्तों, आपको इसमें जो पहली चीज करनी है वो क्या करना है, आपको रात को मेथी एक गिलास पानी में भिगोनी है, एक चम्मच, और सुबह आपको खाली पेट उस मेथी पानी को लेना है और उस मेथी पानी के साथ चुटकी सी भर दालचीनी लेनी है, दालचीनी पाउडर आपको लेना है और ऊपर से जो आपने मेथी सीड भिगोए थे उनको भी खा लेना है। यानी कि आपको मेथी का पानी भी पीना है और वो मेथी जो दाना है वो भी आपको खाना है, या आप इसकी जगह दूसरा भी कर सकते हैं। वैसे सबसे अच्छा रिजल्ट इसका ही मिलेगा। इसकी जगह दूसरा आप क्या कर सकते हैं, जितनी आपकी उम्र है उतने दाने मेथी सीड के लेकर आप उनको पानी के साथ निगल लें, आप ये भी कर सकते हैं। बट अगर आप इसमें से पहले वाला करेंगे तो आपको ज्यादा बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब इसमें ही जो दूसरी बात है उसमें मैं एक नुस्खा आपको बताऊंगा। उस नुस्खे के लिए जो आवश्यक सामग्री चाहिए वह है सौंफ मोटी 50 ग्राम, सूखा आंवला 50 ग्राम, गुरमार बूटी 50 ग्राम, सूखी नीम पत्ती 50 ग्राम, काली जीरी 100 ग्राम, जामुन की गुठली 250 ग्राम। आपको ये सभी सामग्री आपके किसी भी नजदीकी पंसारी की शॉप से आसानी से मिल जाएंगी, या मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से भी आप इसको बाय कर सकते हैं। दोस्तों, आपको इसको करना क्या है, इन सबको छाया में आपको सुखाना है। छाया में सुखाने के बाद कूट पीसकर इनका चूर्ण बना लेना है और अच्छी तरह से मिक्स करके एक किसी कांच के बर्तन में भरकर रख देना है। अब सुबह खाने से पहले एक चम्मच आपको इसका सेवन करना है, आधा घंटा पहले जब भी आप खाना खाएं, नाश्ता खाएं। वैसे तो सुबह एक टाइम का ही काफी है, पर अगर आप 3 से 4 दिन के बाद आपको फील हो कि एक टाइम से प्रॉपर वर्क नहीं हो रहा है तो आप इसको दोनों टाइम ले सकते हैं खाने से आधा घंटा पहले आपको इसका सेवन करना है एक एक चम्मच की मात्रा में। ये हो गया दूसरा, जो दूसरी बात मैंने आपको बोली थी। अब आती है तीसरी बात, जिसका आपको पालन करना है और जिसका आपको जरूर इस्तेमाल भी करना है। दोस्तों, भले आप शुगर की कितनी भी देसी और इंग्लिश दवा या घरेलू इलाज का प्रयोग कर लीजिए, मगर इसका समाधान तभी होगा जब आपका शरीर खुद से इंसुलिन बनाना और इसका इस्तेमाल करना शुरू कर दे। वैसे 80 से 90 परसेंट केसेज में इंसुलिन बनता ही नहीं है और लोगों को इसके इंजेक्शन लेने पड़ते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी समस्या पर आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप साधारण सी विधि को अपनाकर अपने शरीर को इस लायक बना सकते हैं कि वो खुद ही इंसुलिन बनाना शुरू करे और हमें इस प्राणघातक बीमारी से बचा सके। तो इसका सबसे अच्छा उपाय है मंडूका आसन। मंडूका आसन के निरंतर रूप से करने से मधुमेह की बीमारी पर नियंत्रण किया जा सकता है। मधुमेह से नेत्र ज्योति, हृदय व किडनी पर अत्यधिक विपरीत असर पड़ता है। इससे मूत्र रोग व और भी शारीरिक शक्ति की हानि होती है। मंडूक का अर्थ है मेंढक, अर्थात इस आसन को करते वक्त मेंढक के आकार जैसी स्थिति प्रतीत होती है, इसलिए ही इसे मंडूका आसन कहते हैं। तो आइए अब आपको बताते हैं कि आपको मंडूका आसन करना कैसे है। सबसे पहले दंडासन में बैठते हुए वज्रासन में बैठ जाएं, फिर दोनों हाथों की मुट्ठी बंद कर लें। मुट्ठी बंद करते समय अंगूठे को उंगलियों से अंदर दबाइए, फिर दोनों मुट्ठियों को नाभि के दोनों ओर लगाकर श्वास बाहर निकालते हुए सामने झुकते हुए ठोड़ी को भूमि पर टिका दें। थोड़ी देर इस स्थिति में रहने के बाद वापस वज्रासन में आ जाएं। मधुमेह के रोगी को इस आसन के साथ हर रोज सुबह सैर करना बेहद अधिक जरूरी है। जितना हो सके नंगे पांव जमीन से तालमेल बनाकर सैर की जाए तो और भी अधिक बेस्ट है। तो दोस्तों, अगर आप भी इन तीनों बातों का ध्यान रखते हैं, पहला मेथी दाने का, दूसरा नुस्खे का और तीसरा मंडूका आसन का, तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि अगर आपका शुगर 380 हो चाहे 480 हो, एक हफ्ते के बाद अगर आप अपना टेस्ट कराएंगे तो आपको वो सिर्फ 80 ही मिलेगा, उसका पहले वाला अक्सर हट जाएगा। ये गारंटी है दोस्तों। और इस नुस्खे को हमने हजारों लोगों पर आजमाया है और इसका रिजल्ट बिल्कुल 100% मिला है। तो दोस्तों, आप भी इस नुस्खे को अपनाइए और उसका फायदा उठाइए। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए समाज हित में, ताकि और भी जो मेरे भाई डायबिटीज रोग से पीड़ित हैं या इसके कॉम्प्लिकेशन का सामना कर रहे हैं, वो भी इस नुस्खे को अपनाकर, इस उपाय को अपनाकर अपने लिए इसका फायदा उठा सकें और बहुत सारी बीमारियों से।